हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? बच्चों, आज हम शुरू करने वाले हैं पाठ नंबर चार, मीठी बोली, कड़वी बोली। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चित्र पर आधारित गतिविधि। बच्चों, उपयुक्त चित्र में कोयल और कौवा को दिखाया गया है। कोयल सदैव मीठी बोली बोलती है, जो सबको अच्छी लगती है, और कौवा जब भी बोलता है काव काव करता है, जो कानों को चुभता है। आप कोयल की तरह मीठा बोलते हो या कोई की तरह कड़वा? आपको कौन सी बोली सबसे ज़्यादा भाती है? आपके मित्र, पड़ोसी आपसे कैसा व्यवहार करते हैं, बताइए। आइए कविता में प्रवेश करें। बोलचाल से हमारे स्वभाव के बारे में पता चलता है। कौवा और कोयल दोनों का रंग रूप एक सा होता है, लेकिन कोयल अपनी मीठी बोली से सबको प्यारी लगती है। इस पाठ के द्वारा हम जानेंगे कि मीठी बोली और कड़वी बोली का क्या परिणाम होता है। तो आइए शुरू करते हैं। एक चिड़िया थी, छोटी और प्यारी चिड़िया। वह बहुत मीठा गाती थी, इसलिए उसका नाम पड़ा गवैया गौरैया। एक दिन पेड़ को गौरैया गाना सुनाने लगी। पेड़ भाई पेड़ भाई, घोंसले की जगह दे दो भाई, एक विनती लेकर आई। पेड़ गाना सुनकर खुश हो गया। गौरैया से पेड़ ने कहा, मेरी डालों के बीच में एक जगह है, गौरैया बहन वहाँ तुम घोंसला बना लो। गौरैया खुश हो गई। अब वह घास के पास गई और गाना सुनाने लगी। घास रानी घास रानी, कुछ तिनका दे दो रानी, घोंसले के लिए दे दो रानी, एक विनती लेकर आई। घास गाना सुनकर बहुत खुश हुई। उसने गौरैया से कहा, मेरे पास से जितने सूखे तिनके लेना चाहो ले जाओ, गौरैया बहन तुम अपना घोंसला बना लो। गौरैया खुश हो गई। तिनके ले जाकर उसी पेड़ पर उसने एक सुंदर घोंसला बनाया। उसमें चार सफेद अंडे दिए। वह अब और भी खुश थी। खूब गाना गाती, सबको नचाती। उसके अंडों से चार बच्चे निकले। अब वे चू चू करके गाने लगे। एक कौवा था, उसने गौरैया को खुश देखा। उससे गौरैया की खुशी देखी नहीं गई। वह बहुत कुड़ा और काव काव करने लगा। कौवा बड़ा काला और भद्दा था। वह बहुत कड़वा बोलता, इसी से उसका नाम पड़ा कड़वा कौवा। उसने एक दिन पेड़ से लड़ाई की, बोला, रे पेड़ रे पेड़, तूने गौरैया को जगह दी, मुझे भी जगह दे पेड़, घोंसले की जगह दे पेड़। पेड़ को बहुत बुरा लगा और वह बोला, मेरे पास तेरे लिए कोई जगह नहीं, भाग जा नहीं तो अपनी डाल से बड़ी पिटाई करूंगा।
जल्दी भाग। जैसे ही डाल मारने के लिए हिली, डरकर कौवा काव काव करता भाग खड़ा हुआ। कौवा घास के पास जाकर उड़ने लगा। घास रे घास रे, तूने गौरैया को तिनका दिया, मुझे तिनका दे तिनका दे, घोंसले के लिए तिनका दे। घास को बहुत बुरा लगा। उसने कौवे से कहा, मेरे पास तुम्हारे लिए कोई तिनका नहीं, समझे? जल्दी भाग, नहीं तो तेरे पैर बाँध दूँगी, तू कभी उड़ नहीं पाएगा। घास उसके पैर को बांधने के लिए लिपटने लगी। कौवा डर गया और भाग गया। अब बात पते की, कड़वा बोलने से चुप रहना ही बेहतर है। सदैव याद रखें, बोली का प्रभाव सबसे अधिक दूसरे लोगों पर पड़ता है। मीठी बोली से हम शत्रुओं को भी अपना बना सकते हैं और कड़वी बोली से हम अपनों को भी अपना शत्रु बना सकते हैं। कड़वी बोली बोलने वाले को कोई पसंद नहीं करता। अब ज्ञानवर्धक तथ्य, वाणी मधुर होने से आप सबके प्रिय बन सकते हैं, लेकिन आपके शब्दों में कठोरता आने लगे तो वही प्रिय लोग आपके शत्रु बन सकते हैं। अब शब्द वाटिका, गवैया गाने वाला, सिंगर, विनती प्रार्थना, निवेदन रिक्वेस्ट, डाल शाखा ब्रांच, खुश प्रसन्न हैप्पी, तिनका घास तृण ग्रास, घोंसला चिड़िया का पेड़ पर रहने के लिए घास, तिनकों का बना एक छोटा सा स्थान, नेस्ट कड़वा कटु बिटर, लड़ाई झगड़ा फाइट। अब नैतिक शिक्षा एवं मूल्य, हमारी वाणी ही हमारी शिक्षा दीक्षा, कुल की परंपरा और मर्यादा का परिचय देती है। इसीलिए हमें वार्तालाप में व्यापारिक बातचीत एवं निजी बातचीत में थोड़ा अंतर रखना चाहिए। वाणी किसी भी स्थिति में कटु एवं अशिष्ट नहीं होनी चाहिए। बच्चों, यहाँ पे कविता खत्म होती है। अब हम मिलेंगे अगले पार्ट में। Bye bye.